इस वीडियो में आप अपने फ्रीज की कंप्रेसर को लेकर डाउट होते हैं उसको किलियर कर सकते हो पेचांट सकोगे अगर आप टेग्निशन्स नहीं हो तो भी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूसफूल फाइदेमन होने वाला है वीडियो में कवर करेंगे फ्रीज क अभरा कए करेंगा कि प्रेज के तिंटा नहीं हो रहा दूसरा कबर करेंगे फ्रीज का का में नया रिले भी लगा दिया पिर भी कंप्रेशर बंद हो जाता है एक हैं पांच मिनट से भी कम समय में चालू होता है जैसे switch on करते हैं चालू होता है उसके पाद तुरंद ही वह आप हो जाता है compressor खराब हो गया है या फिर नहीं उसको आप पैजान सकते हो मैं फिर से बता देता हूँ यह वीडियो अगर आप technicians नहीं है तो भी बहुत ही useful और फाइदेमंद होने वाला है क्योंकि बहुत ही असान इस टेप के साथ बताने वाला हूँ जिससे आपने फ्रेज की compressor के साथ क्या हो रहा है उस condition में क्या क्या regions हो सकते हैं कैसे हमें चैट करना है तो सबसे पहले तो हम हमारे बिजली की बोर्ड जिस पर यह plug wire लगा कर रखते हैं उसको देखेंगे कि वहां पर कोई तार loose तो नहीं है या फिर उस बोर्ड में कोई पार्किंग वगरा तो नहीं हो रहा है उ अलग करने के बाद हम पीछे के साइड यहां पर किसी भी वायरिंग को हां से छोएंगा तो compressor में दो छोटे छोटे पार्ट लगे होते हैं तो दोनों पार्ट में दोनों वायरिंग को हमें अलग निकालना है तो निकालने से पहले अगर आप फोटो लेना चाहते हो तो ले लोग ताकि कोई confusion नहीं होगी तो इसकी एक एक वायर इस तरीके से निकाल देता हूं यह देखिया तो इसमें लगे छोटे-छोटे पार्ट भी असानी से बाहर निकाल सकते हैं अब मैं यहां पर उसके दूसरे पॉइंट पर बात करते हैं कि यह जो compressor है कुछ ही सेकंड चल से चैक किया है तो यहां पर बिल्कुल continuity दिखाता है on दिखाता है लेकिन फिर भी overload को change हमने किया है तो compressor जो हमारा कुछ second चल कर off हो रहा था वो फिर से बढ़ियाद चलने लगा था यानि कि overload जब हम continuity या फिर multimeter से चैक किया तो यह ठीक दिखाया उसके बावजोद भी वह problem कई बार overload कमजोर होने के कारण होता है यानि कि compressor को load को ठीक से नहीं लेपाने के कारण overload कमजोर होने के कारण कुछ second चल कर compressor off होता है ऐसे problem देखने को मिलते हैं दोस्तों यह चोटी-चोटी part मेरे हाथों पर देख पा रहे हैं इसको किस तरीके से चैक करते हैं चैक करने का का आप ही असान तरीके होते हैं तो आप मेरे वीडियो के description लिंक पर या फिर playlist पर चैक करोगे तो इसको चैक करने का तरीका असानी से देख सकोगे ठीक है तो मैं यहाँ पर overload को चेक किया ठीक दिखाया लेकिन कमजोर होने के current compressor trip करता है और off होता है तो दूसरे region यह हैं तीसर हो रहा है कुछ second चलने के बाद यानि कि compressor को जब हम multimeter से चेक करते हैं तो compressor high ampere दिखाता है यह compressor खराब हो जाता है जिसकी करण से ऐसा tripping problem करता है दूस्तों मैंने वीडियो के शुरू में बताया कि जो technicians नहीं है उसके लिए वीडियो मेरा useful है तो मैं multimeter वगरा से चैक नहीं करो मेरा experience बताता हूं कि मैं इन दोनों पार्ट को अगर नया लाकर भी लगा दूं तो इस compressor के साथ जैसे बिजली की switch on करता हूं तो मेरे दोनों नय ने पार्ट में से दोनों में से कोई भी एक पार्ट को तूरंती जो compressor है पाक करेगा खराब करेगा उस condition में आप पहिचान लोगे की यह जोНе जो और हम फिरीज्ग का कंप्रिशर खराब हो चुका है है अब हम यहाँ पर बात करते हैं दोनों चीज़ों को हठा देते था दोस्तों और फिरीजक का कंप्रिशर गरम होने वाला पॉइंट को कवर करेंगे फिरिजक का वानी इन का कारण यहाँ पर मै इसका ताकत है लगा देता है और फ्रीज का यानि की पॉइंट है जो देख पा रहे हैं चोकिंग रहता है तो यह बहुत ही जादा ताकत लगाने करन बहुत जल्दी ओवर हीट हो जाता है गरम हो जाता है फिर कंप्रिसर अपना काम करना बंद कर दिता है उस कंडिशन में ताकत है कंप्रिसर लगाता है और यह जब ठक ज THIS कृणता है तो काफ़ी जादा हीट हो जाता है और चौक इये बैड जाता है जब आप च्क करते हो कि आपके फ्रीज कूछ दिर बंद रखते हो दोडाई गंटा फिर से स्टार्ट करते हैं तो फिर कुछ देर ठंडा होता ह के बाद फिर से वही रिजन्स होता है तो यह समझ जाना कि आपके जो फ्रीज है वो चोकिंग प्रोब्लम है कुछ धर ठंडा होने के बाद बंद होना कूलिंग याने की कंप्रीशर बहुत ही जादा हीट हो जाता है तो इस कंडिशन में आपकी कंप्रीशर नहीं यहां पर च याने की इसमें दो पॉइंट बने होते हैं एक पॉइंट में रनिंग मान लेते हैं दूसरे को स्टार्टिंग मान लेते हैं तो दोस्तों कई बार क्या होता है यहां पर हमने याने की चलिए मैं इसमें फेज दे दिया यहां पर नूटल दे देता हूं या फिर आप इसमें न्यूटल दे दो इसको फेज दे दो बात देखी है तो यहाँ पर हमने फेज दिया है और यहाँ पर इसको न्यूटल दिया है याने कि दो point compressor को पहुँच गया लेकिन starting नहीं पहुँचा है याने कि इस relay का एक वाला point खराब है याने कि यहाँ पर फेज और न्यूटल पहुच गया है और starting point नहीं पहुचा है तो भी इस compressor में न्यूटल और फेज जाने के कारण यह इतना heat हो जाता है start नहीं होता है जिसकी कारण यह working नहीं करता तो इस condition में आप अपने फेज की जो relay देख पा रहे हो उसको check करो चेक करने के बाद पाओगे कि एक आध पॉइंट खराब है तो इस condition में जो compressor है काफी जादा गरम होता है लेकिन काम नहीं करता है तो इसको change करने के बाद आपने फेज की compressor की गरम होने वाले प्रोब्लम का solution निकाल सकते हैं तो मैंने इस वीडियो में काफी सिंपल जानकारे दिया है दोनों पार्ट को चेक करो दोनों पार्ट सही है तो compressor खराब हो सकता है काफी सिंपल तरीके से वीडियो में बताया है तो इस तरीके से आप अगर टैक्नीशन नहीं है तो भी ये वीडियो आपके लिए काफी यूसपूल फाइदे मन हो सकता है वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक से लाएंगे नहीं जानकारे के साथ नहीं वीडियो दूस्तों मैं फिर से एक बार बता देता हूं कि अग अगर बहुत ही जादा हीट हो रहा है तो यह समझ लेना कि आपके फ्रीज में चोकिंग संबंदित प्रॉब्लम हो गया है उस कंडिशन में पुलवा कर फिर से गैस रिपिल यह चार्ज करवाने का जोरत पड़ता है तो मैं यह दो टीन टॉपिक को कवर किया हूं जिसमें आप फिरीज की रिले ओलपी को अच्छ से चैक करेंगे और नया लगा कर चैक करते हैं तो आपकी प्रॉब्लम ज्यादा से ज्यादा या पर सौल हो जाते हैं लेकिन जब चोकिंग की प्रॉब्लम होगा तभी आपको मैकेनिक को बुलवान अपड़ेगा तो वीडियो से ज नहीं जान काले लेकर